Hi guys welcome back to Shaisha's world तो मैंने कंप्लीट किया है मेरा 21 days no sugar challenge तो आ, मैंने 21 दिनों तक कोई भी रिफाइंड शुगर खाई नहीं थी। मैंने जो भी मुझे शुगर मैंने ली है वो मैंने फ्रूट्स में से ली है। तो आ, ये मेरा मैंने किस तरीके से किया क्या क्या किया और 21 दिनों तक मैंने जब शुगर छोड़ी तो उसका आ, मेरी बॉडी पे क्या इफ़ेक्ट हुआ तो ये सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करूँगी। मेरी ये पूरी 21 दिनों की जर्नी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।
तो चैलेंज के पहले दिन मैंने मेरा बीएमआई किया ताकि मुझे पता चले 21 दिनों के बाद में कि मेरी बॉडी में क्या क्या चेंजेस आए, मेरा वेट लॉस कितना हुआ है, मेरा बॉडी फैट कितना कम हुआ है। और ये था मेरा बीएमआई जो मैंने 21 डेज़ में से फ़र्स्ट डे किया था, चैलेंज के स्टार्टिंग में किया था। और डाइट की बात करें तो मैंने डाइट एकदम नॉर्मल रखा था। मैंने ऐसे नहीं है कि कुछ अलग सी चीज़ें की होंगी। मैंने डाइट में फ्रूट्स खाए ताकि मुझे जो भी नेचुरल शुगर मिल सकती थी वो फ्रूट्स में मिल सकती थी। तो मैंने फ्रूट्स खाए, मैंने ओट्स खाए, मैंने मसाला ओट्स खाए। उसके बाद में मैंने अपनी जो ज्वार की रोटी होती है वो खाई, मैंने बिरयानी खाई। महाराष्ट्र में एक डिश होती है शेंगोड़े करके, तो मैंने वो खाए। तो मैंने सिर्फ जो कहते हैं ना कि शुगर से रिलेटेड चीज़ें मैंने कट ऑफ की थी, बाकी मैं सब खा रही थी। मैंने चपाती खाई, मैंने साबूदाने की खिचड़ी खाई, इनफैक्ट दो तीन बार मैंने बिरयानी तक खाई, जबकि ऐसे कहते कि डाइट में बहुत से लोग बिरयानी अवॉइड करते, तो मैंने वो सब कुछ खाया। मैंने, मेरा सिर्फ एक ही था कि मैं शुगर नहीं खाऊंगी, बाकी जो भी चीज़ें हैं वो मैं सब खाऊंगी। मैं, मेरे ख्याल से मैंने एक दो बार कुछ फ्राइड जो पापड़ होते हैं घर घर के, तो वो भी मैंने खाए थे। तो सिर्फ मैंने शुगर नहीं खाई, मतलब मैंने चाय नहीं पी, कुछ भी नहीं। मैंने जो भी शुगर ली वो फ्रूट्स में से ली। तो मैंने इस तरीके से मेरा डाइट ट्वेंटी वन डेज़ रखा। और 21 दिनों तक मैंने क्या क्या खाया इसका मैं डेली में रील्स डालती थी, वो आप चाहे तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो रील्स। और उसके बाद में वर्कआउट की बात करें तो मैंने प्रॉपर जिम ट्रेनर हायर किया था, क्योंकि अगर मैं मतलब कोई चैलेंज ले रही हूँ तो मेरा ऐसा था कि मुझे उतना पता नहीं है जिम के बारे में, तो मेरा ऐसा था कि किसी के गाइडेंस में करना कभी भी अच्छा होता है। तो मैंने एक प्रॉपर जिम ट्रेनर हायर किया। एंड क्योंकि मेरा ये मानना है कि जब भी आप वेट लॉस जर्नी करते हो या फिर आप करियर में कुछ करते हो, किसी भी फील्ड में कुछ करते हो, तो आपको एक मेंटोर की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है, टीचर, फ्रेंड, कुछ भी रहे, लेकिन एक ऐसा इंसान जो आपको अच्छे से गाइड करे, उसकी आपको ज़रूरत होती है। इसलिए मैंने मेरा ट्रेनर हायर किया। तो वो ट्रेनर मुझे जो जो करने को बोलते थे, मैंने लिटरली कोई भी सवाल उनसे नहीं पूछा कि ये क्यों करना है, ये मैं नहीं करूँगी, ये वो। मैंने जितना उन्होंने कहा वो सब कुछ किया। उन्होंने जिस तरीके से मुझे बोले थे एक्सरसाइज करने के लिए, वो सब मैंने किए। एंड uh, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि जब भी आप फिटनेस जर्नी स्टार्ट करते हो तो आप ऐसे नहीं कि कोई ट्रेनर लेकिन ऐसा कोई भी इंसान आप ढूंढो जो आपको उसके लिए गाइडेंस करे ताकि आप कोई भी गलतियाँ ना करो और आपकी जो जर्नी है ना वो स्मूथ वे में जाए। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि गिव अप करने का मन करता है बहुत बार ऐसा होता है कि you know एक चिड़चिड़ापन आ जाता है क्योंकि आपको रिजल्ट नहीं दिखते तो आप इजीली गिव अप करते हो। तो उस वक्त ना जो भी आपका मेंटोर है या फिर जो भी आपका फ्रेंड है जो भी इंसान है जो उस फील्ड में आपको गाइड कर रहा है तो वो आपको मोटिवेट करेगा। बहुत बार ये होता था कि मैं बोलती थी सर को कि सर मुझे आज नहीं होगा ये सेट या फिर मैं नहीं कर पाऊँगी तो सर मुझे गाइड करते थे। तो ये मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा बेनिफिट होता है जब आप ट्रेनर हायर करते हो। तो उसके बाद में मैंने 21 दिनों में फिर से मेरा बीएमआई लिया एंड फिर मैंने देखा कि आ, मेरे बॉडी में क्या क्या चेंजेस आए उसके बारे में मैं आपके साथ डिटेल में बात ज़रूर करूँगी। एंड वो बीएमआई मैंने लिया तो वो बीएमआई इस तरीके से था। तो मैं अभी आपको मेरा फ़र्स्ट डे का और ट्वेंटी वन डे का जो बीएमआई है ना उनका कंपैरिजन बताऊँगी।
तो ये है मेरा बीएमआई अब अब मैं आपके साथ प्रॉपर शेयर करूँगी कि मेरी बॉडी में क्या क्या चेंजेस आए। तो सबसे पहले बात करते वेट की। तो ये मेरा जो मैंने चैलेंज के पहले दिन बीएमआई किया था, ये वो है। एंड ये जो है, वो मैंने जब चैलेंज एंड हुआ ना, उस दिन का बीएमआई है। तो जब मेरा वेट है ना, वो वन के जी ड्रॉप हो गया है। मेरा मसल मास जो है ना, वो ज़ीरो पॉइंट सिक्स से बड़ा है। मसल जो भी अपना मसल मास होता है। एंड मेरा फैट लॉस सबसे अच्छा हुआ है, मेरा फैट लॉस टू के जी हुआ है। इक्कीस दिनों में, जबकि मैंने सिर्फ़ शुगर छोड़ी है, ऐसे नहीं है कि मैंने आ, कुछ आ, क्या कहते हैं फ्राइड खाना छोड़ दिया या फिर मैंने कुछ बाहर का खाना छोड़ दिया बिरयानी या फिर राइस खाना छोड़ दिया या सिर्फ मैं ज्वार की रोटी खाती थी या फिर उबले हुए सब्ज़ी खाती थी ऐसा कुछ नहीं। मैंने सिर्फ शुगर ही एक ही चीज़ मैंने छोड़ दी वो शुगर। तो इससे मेरी बॉडी में इतना बड़ा चेंज आया क्योंकि मैं पेट भर के खाना खा रही थी। ऐसा नहीं कि मैं बहुत ज़्यादा भूखी थी मुझे भूख लग रही थी ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने अच्छे से खाना खाया था। तो ये मेरी बॉडी में बहुत अच्छा चेंज आया और सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि फ़ैट लॉस। मुझे नहीं लगा था कि मेरा बॉडी फैट मतलब कम होगा क्योंकि मैं अच्छे से खा रही थी सब कर रही थी। तो यहाँ पे मेरा जो है ना फैट लॉस वो टू के जी हुआ है। मतलब आप सोचो 21 दिनों में आपको कुछ डाइट वाइट नहीं करना है कुछ नहीं सिर्फ शुगर छोड़नी है। उसके बाद में आपका अगर दो के जी फैट लॉस होता है तो वो बहुत बड़ी बात होती है। तो ये आ, मेरा जो है वो डिटेल बीएमआई रिपोर्ट है मेरी। मेरे मसल गेन हुए हैं तो उसमें ये जो राइट आर्म लेफ्ट आर्म है ना इन सब में मेरा मसल थोड़ा थोड़ा सा गेन हो चुका है। अभी मुझे वेट कंट्रोल करना है ट्वेल्व के जी मसल कंट्रोल करना है टू पॉइंट एट के जी फैट कंट्रोल करना है फोर्टीन पॉइंट एट के जी। मेरे ख्याल से मेरा फैट कंट्रोल का जो भी आ, कहते हैं ना कि सबसे बड़ा वही है। एंड uh, मुझे जो है डेली कैलोरीज इलेवन सेवेंटी फोर चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं और अब इसलिए मैं कहती हूँ कि बीएमआई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे बड़ी बात जो हम लोग कहते हैं वेट जर्नी की में वेट लॉस की जो कहते हैं तो उसमें ये चीज़ें हैं कि मेरा अच्छे से मसल गेन भी हुआ है, मेरा बॉडी फैट भी कम हो चुका है और मेरा वेट भी कम हो चुका है, जबकि मैंने सिर्फ़ शुगर छोड़ी है, मैंने कोई ऐसा प्रॉपर डाइट या फिर उबली हुई सब्ज़ियाँ ही खाना ऐसा कुछ नहीं किया है। सिर्फ़ शुगर छोड़ने से 21 दिनों में मेरी बॉडी में ये सारे चेंजेस आए।
तो बस ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपको थोड़ी बहुत गाइडेंस भी मिली होगी कि जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं उन्हें इसके मतलब वेट लॉस के रिलेटेड थोड़ी सी गाइडेंस मिली होंगी और फैट लॉस भी का मेरा हुआ है तो उसके बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी मिली होंगी। तो I hope आपको ये वीडियो थोड़ा हेल्पफुल होगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए।